मैं अमित शर्मा आपके अपने YouTube channel Darshan academy Khurja में आप सभी का स्वागत करता हूँ। कुछ लोगों की रिक्वेस्ट है कि एडवांस का कोई टॉपिक पढ़ाया जाए, तो मैंने एडवांस में Algebra का एक फिक्स पैटर्न उठाया है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कंप्लीट Algebra ही का एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चाहे वो रेलवे का कोई एग्जाम हो जैसे ग्रुप डी और एनटीपीसी, चाहे वो बैंकिंग का कोई एग्जाम हो, चाहे एसएससी हो या फिर स्टेट लेवल एग्जाम। एसएससी में तो सीधे सीधे पंद्रह परसेंट क्वेश्चन सीधे Algebra से पूछे जाते हैं। जिस समय मैं चैप्टर वाइज आपको कोर्स कंप्लीट कराऊंगा उस समय मैं एक एक चीज़ topic wise one to one आपको एक क्लोज करते हुए जाऊंगा। फिलहाल हम रैंडम टॉपिक उठा रहे हैं, ठीक है। तो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। आज का पहला क्वेश्चन है ये, इसे आप देख सकते हैं कि इसमें x की वैल्यू दे रखी है x equals to one one eight, एक सौ अठारह, और उसके बाद वो कह रहा है कि x बराबर एक सौ अठारह हो तो x की क्यूब यानी x की घात तीन माइनस एक सौ उन्नीस एक्स स्क्वायर प्लस एक सौ उन्नीस एक्स प्लस बारह, इसका मान बताना है। तो देखो इस प्रकार के जो क्वेश्चन है वो फिक्स पैटर्न से बिलोंग करते हैं। ये एक फिक्स पैटर्न है और इसमें एग्जामिनर आपसे ये एक्सपेक्ट नहीं करता कि आप कैलकुलेशन करें, वो ये देखना चाहता है कि आप कितने स्मार्ट तरीके से इसे अप्रोच करते हैं। इस क्वेश्चन को देखते ही बहुत से स्टूडेंट्स के माइंड में अलग-अलग तरीके के सॉल्यूशन आने लगे होंगे, तो मैं आपको वन टू वन करके बताता जाता हूँ कि क्या पॉसिबिलिटी आपके माइंड में क्या-क्या सॉल्यूशन इसके आ सकते हैं। और फिर हम एक जनरल मेथड पढ़ेंगे, जैसे हम लाइक ऑलवेज हमेशा की तरह करते हैं कि जनरल मेथड, और उसके बाद में अमित शर्मा स्पेशल पढ़ेंगे, जिसमें हम बिना बॉल पेन के, एक गारंटी है मेरी, बिना बॉल पेन के आपसे ये क्वेश्चन कराने हैं हमें बड़े बड़े। ये तो अभी भी छोटा क्वेश्चन है, एक जब बड़े, ये जो घाते हैं इसकी पावर जो है जब बड़ी होंगी तो वो क्वेश्चन भी आपको बिना बॉल पेन के करा लिए जाएंगे, ठीक है। तो देखते हैं इस प्रकार के क्वेश्चन के क्या-क्या पॉसिबिलिटीज होती हैं। यदि ये वाला क्वेश्चन हमें करना है तो इसको करने का पहला तरीका क्या है। जो बच्चा बिल्कुल अभी तैयारी में नया है, कंपटीशन में नया है, तो उसके माइंड में जो पहली अप्रोच आती होगी वो फर्स्ट अप्रोच ये होगी कि इसमें x की वैल्यू रख दी जाए एक सौ अठारह। भाई ये जो क्वेश्चन है ये है क्या, x की घात तीन माइनस में एक सौ उन्नीस एक्स स्क्वायर प्लस में एक सौ उन्नीस एक्स और प्लस में बारह। तो जो फर्स्ट अप्रोच आती है, जो बच्चा नया है कंपटीशन में, वो क्या करता है, सोचेगा यार ये x बराबर एक सौ अठारह रख देते हैं और इसे सॉल्व करते हैं। आप ऐसा करेंगे तो सॉल्व तो कर लेंगे, लेकिन इसमें आपका दो से तीन मिनट का समय जाएगा, और दो से तीन मिनट के समय का मतलब होता है कम से पाँच से छः क्वेश्चंस का समय आपने इसमें ले लिया। तो जो वैल्यू पुट करने की बात है कि यहाँ पर हम एक सौ अठारह पुट कर दें, यहाँ भी एक सौ अठारह पुट कर दें और यहाँ भी, और इसे पूरे को सॉल्व करें, तो ये अप्रोच से आंसर आ जाएगा, लेकिन ये बहुत ही लेंदी अप्रोच है, मैं इसे सजेस्ट नहीं करूंगा। सेकंड अप्रोच क्या है, सेकंड पॉसिबिलिटी, जिन लोगों को डिजिटल सम आता है, डिजिटल सम आता है वो इसे डिजिटल सम के माध्यम से सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन डिजिटल सम में भी कैलकुलेशन तो बढ़ेगी। क्यों बढ़ेगी? यहाँ तो चलो इजी हमने वैल्यू ले ली है, कोई वैल्यू ऐसी हो जिसका डिजिटल सम सात हो या आठ हो और पावर छः या सात तक जा रही हो इस एक्सप्रेशन में, तो आप सोचो डिजिटल सम में आप छः बार उसकी मल्टीप्लाई करेंगे या फिर तीन तीन बार मल्टीप्लाई करके डिजिटल सम लिखेंगे और कैलकुलेशन करेंगे, यानी बड़ा होने वाला है। तो जो डिजिटल सम है उससे आंसर आने की संभावना है, लेकिन हम इसे भी प्रीफर नहीं करते। क्यों नहीं करते? ये भी कैलकुलेशन बढ़ाएगा। थर्ड अप्रोच क्या हो सकती है आपकी? थर्ड अप्रोच हो सकती है यूनिट डिजिट, इकाई का अंक। इसके लिए कंडीशन ये है कि जितने भी ऑप्शन दिए हों उनके इकाई के अंक अलग अलग होने चाहिए। जैसे यहाँ पे लगे इकाई का अंक अलग है, दो है, जीरो है, सात है, एक है, लास्ट वाला अंक यूनिट डिजिट सबकी अलग लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे भी पॉसिबिलिटी कम हो जाती है जब हमारे दो या दो से अधिक ऑप्शन में यूनिट डिजिट सेम हो जाए, और कैलकुलेशन यहाँ पे बढ़ेगी। और मैंने यूनिट डिजिट आपको पढ़ाई भी नहीं है, तो मैं कैसे एक्सपेक्टेशन आपसे रखूं कि नहीं जी आप इसे सॉल्व कर देंगे यूनिट डिजिट से, तो ये भी हम हटाएंगे। Fourth one is general method, general method, और last one is Amit Sharma special. जो फोर्थ मेथड है उसे हम थोड़ा सा देखेंगे, और जो फोर्थ मेथड है उसमें हम अपना कंसेप्ट बिल्डअप करेंगे, डिटेल में मैं आपको समझाऊंगा इसको, और फिर मैं लास्ट में अमित शर्मा स्पेशल बताऊंगा जिसमें बिना बॉल पेन के करेंगे हम इसे, ठीक है। पहला था तरीका वैल्यू पुट करने का, हमें प्रीफर नहीं करना। दूसरा तरीका डिजिटल सम हो सकता है लेकिन नहीं करेंगे, यूनिट डिजिट हो सकता है लेकिन नहीं करेंगे, जनरल मेथड को देखेंगे कि अप्रोच कैसे करना, और लास्ट में हम अमित शर्मा स्पेशल देखेंगे। देखिए हम आते हैं सबसे पहले जनरल मेथड पर। जनरल मेथड ये कहता है कि ये पहले एक्सप्रेशन देख लेते हैं हम क्या है, एक्स की क्यूब माइनस एक सौ उन्नीस एक्स स्क्वायर प्लस में एक सौ उन्नीस एक्स और प्लस बारह, ये है क्वेश्चन। आपको क्या करना है ये देखना है यहां पर कि x की वैल्यू क्या दे रखी है। जो x का मान दिया है, x की जो वैल्यू दी है वो दी है वन वन एट, एक सौ अठारह। अब आपको करना क्या है कि इस वैल्यू को आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, तो जो पहली जो सबसे मैक्सिमम पावर है, जो सबसे सर्वाधिक घात है, उसे साइड में रखें, माइनस ये जो 119 है, जो यहाँ पे न्यूमेरिक वैल्यूज होंगी x के साथ में, उन न्यूमेरिक वैल्यूज को आप x की वैल्यू जो दे रखी है उसमें कन्वर्ट करें। जैसे यहाँ पर 119 दे रखा है, तो क्या मैं इस 119 एक्स स्क्वायर को, क्या मैं 118, क्योंकि x की वैल्यू क्या है 118, तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ 118 एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स स्क्वायर। भाई 118 एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर जोड़ देंगे तो 119 एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। आगे आते हैं, इसको भी 118 में कन्वर्ट करो क्योंकि x का मान दे रखा है, तो यहां पे हम लिख सकते हैं 118 एक्स और प्लस में x, और लास्ट में क्या है भाई हमारे 12, 12, तो हम यहां पर इसे लिख सकते हैं।
ठीक है, अब आप इसे सॉल्व करें। यहाँ हमने एक्स क्यूब लिखा, ये माइनस का जब अंदर मल्टीप्लाई होगा तो माइनस की वैल्यू जो होती है, जो साइन को अंदर वाली वैल्यू जो होती है, साइन होते हैं उनके चेंज कर देती है। तो यहाँ पर माइनस जाएगा तो ये माइनस कर देगा इसे एक सौ अठारह x square minus x square plus एक सौ अठारह एक्स प्लस एक्स, क्योंकि प्लस है तो प्लस ही रहेगा, और प्लस में बारह। आप बहुत फोकस्ड होकर समझें, क्योंकि तभी आपको अमित शर्मा स्पेशल समझ में आएगा और मैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको बिना बॉल पेन के सॉल्व कराऊंगा। आप इसे समझें पहले। अब आप यहाँ देखिए ये पूरा एक्सप्रेशन आ गया, जो वैल्यू दे रखी है वो क्या दे रखी है, एक्स की वैल्यू एक सौ अठारह। आप मेरे को बस सिंपल से एक चीज बताइए, मैं आपसे यहाँ पे ये कहने लगूं एक्स बराबर वाई, समझना आप इसे, अभी हमने होल्ड पर रखा है इसे। मैं कहने लगूं एक्स बराबर वाई, यदि एक्स की वैल्यू वाई है तो मैं एक्स की जगह क्या पुट कर सकता हूं, वाई, और जो y है y की जगह क्या रख सकता हूं, x, यानी कि आपस में दोनों वैल्यूज को इंटरचेंज कर सकता हूं मैं। तो x बराबर एक सौ अठारह है तो मैं x की जगह क्या लिख सकता हूं, एक सौ अठारह, और एक सौ अठारह की जगह क्या लिख सकता हूं, x। तो भाई सिंपल सी बात है, जहां जहां एक सौ अठारह दिखाई दे रहा है आप वहां वहां x लिख दीजिए। तो ये क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब, कोई बात नहीं यहां से देख लेते हैं हम इसे। एक सौ अठारह की जगह क्या लिखेंगे, x, इस एक सौ अठारह की जगह मैंने x लिखा है, इंटू क्या दे रखा है, एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर प्लस इस एक सौ अठारह की जगह क्या लिखेंगे, x into x plus में x plus में बारह, ट्वेल्व। अब आप यहां से देखेंगे कि जब भी मल्टीप्लाई होती है तो उसमें जो पावर होती है उनका सम कंसीडर किया जाता है, यानी कि गुणा में घातें जुड़ती हैं। हिंदी में बात करें हम तो गुणा में घातें जुड़ती हैं। जैसे एक साइड में फिर से मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपसे कहने लगूं x की पावर टू इंटू एक्स की पावर थ्री, दोनों की हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, बेस सेम है तो गुणा में घातें जुड़ती हैं, तो ये इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, x की पावर पाँच, फाइव हो जाएगी। ठीक है, मैं कहने लगूं x इंटू एक्स की पावर थ्री, जब कोई पावर ना दी गई हो, घात ना दी गई तो इसे एक मानते हैं हम, तो ये कितना हो जाएगा, गुणा में घातें जुड़ती हैं, चार हो जाएगा। तो सेम यहां पर करना है आपको। यहां हमने देखा ये एक्स क्यूब है माइनस, यहां कोई घात नहीं दी है तो कितना घात मानेंगे, पावर कितनी कंसीडर करेंगे, एक, और यहां कितनी है, दो, गुणा में घातें जुड़ती हैं तो दो और एक कितना हो जाएगा यहाँ, तीन, माइनस ये क्या दे रखा है, एक्स स्क्वायर प्लस, आप देख पा रहे हैं यहाँ भी x की घात कुछ नहीं दी है तो एक मानेंगे, यहाँ भी एक मानेंगे, एक और एक क्या हो जाएगा, दो, तो x की पावर टू, और यहाँ पे क्या है, प्लस में x और प्लस में बारह। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कि ये x cube है और ये माइनस एक्स क्यूब, दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे। ये माइनस एक्स स्क्वायर, ये plus x square cancel out हो जाएंगे, और लास्ट में क्या बचेगा, x plus बारह। तो x का मान यहाँ पर रख दीजिए, ये x plus बारह बचा बस, x की जगह क्या लिख सकता हूं मैं, एक सौ अठारह, क्वेश्चन में दे रखा है, x की वैल्यू एक सौ अठारह ये दे रखी, तो हम इसमें कितना जोड़ देंगे, बारह, और ये कितना हो जाएगा आंसर वन थर्टी। ये पूरा एक डिटेल्ड मेथड है, डिटेल्ड मेथड आपको दिख भी रहा होगा, वन थर्टी इसका आंसर है।
ये तो था डिटेल मेथड, यदि आपने बिल्कुल अच्छे से समझा होगा तो अब मैं आपको बताता हूँ अमित शर्मा स्पेशल, और आप चुटकियों में करेंगे इस क्वेश्चन को, ठीक है। देखते हैं, देखिए आपको अमित शर्मा स्पेशल में करना क्या है कि इस वाले क्वेश्चन को, ये तो आपको मिलेगा ही एग्जाम में, बट फिर भी मैं आपको एक बार समझाने के लिए इसे यहाँ पे लिख देता हूँ। एक्स क्यूब माइनस में एक सौ उन्नीस एक्स स्क्वायर प्लस में एक सौ उन्नीस एक्स और प्लस में बारह। अब आपको अमित शर्मा स्पेशल में क्या करना है, ये एक फिक्स पैटर्न है। आपको करना क्या होगा कि यहाँ पर किसकी वैल्यू दे रखी है, एक्स की, तो एक्स और एक्स के आगे वाले मानों को तो कंसीडर करेंगे और उससे जो बड़ी पावर होंगी, जो बड़ी घातें हैं, उन सबको आप हटा दो, सीधे हटा दो। इसका डिटेल्ड भी समझा दूंगा, मैंने ऐसा क्यों किया, कैसे किया, वो भी आपको समझा दूंगा, लेकिन वीडियो थोड़ी लंबी बन जाएगी, इसलिए मैंने आपको रिजल्ट बता रहा हूँ। आपको जब भी ऐसे क्वेश्चन टकराए तो आपको क्या करना है, एक्स दे रखा है एक सौ अठारह, तो जहां जहां एक्स है उससे आगे के मानों को कंसीडर करो, पीछे वाले मानों को हटा दो, हट जाएगा, ये हट जाएगा, क्या बचेगा एक सौ उन्नीस एक्स प्लस बारह। अब आपको आगे क्या करना है, आगे आपको ये करना है कि ये देखना है कि जो x जो बचा हुआ है उससे पहले वाला साइन किसका है, यहां पर प्लस का, देखिए ये प्लस का साइन है, तो यहां पर माइनस लगाना है। यदि यहां माइनस होता तो आप यहां प्लस लगाते हैं। बिल्कुल क्लियर है कंसेप्ट, यहां प्लस है तो माइनस और माइनस है तो प्लस। आगे क्या लिखना है आपको, जो x की वैल्यू दे रखी है, x की वैल्यू कितनी है एक सौ अठारह, और इसके साथ में क्या लिख देंगे x। मुझे उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे। आपको क्या करना है, x से बड़ी वाली घातें जितनी भी होंगी, बड़ी पावर, उन सबको हटा देंगे, और जो वैल्यू बची है उसके साथ में आगे यदि यहाँ पे प्लस है तो यहाँ माइनस, और यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस, यहाँ प्लस था तो इसलिए हमने माइनस यूज किया फिलहाल। x की वैल्यू एक सौ अठारह और उसके साथ में x लिख देंगे, ठीक है। अब आप देख पाएंगे कि एक सौ उन्नीस एक्स है प्लस के और माइनस के हैं एक सौ अठारह एक्स, तो क्या बचेगा खाली x, और साथ में क्या बचा है बारह, और x की वैल्यू कितनी थी भाई एक सौ अठारह और प्लस में बारह बराबर एक सौ तीस। खत्म, बिल्कुल क्लोज। मुझे उम्मीद है कि आप समझ पा रहे होंगे। कुछ नहीं करना आपको, x की वैल्यू दे रखी है तो x से जितनी भी बड़ी पावर होंगी उनके सारे मानों को हटा देंगे क्वेश्चन से, और आगे आपको क्या करना है, यदि यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस और माइनस है तो प्लस, और जो वैल्यू दे रखी है उतने x को लिख देना है, अपने आप सीधे रिजल्ट पर पहुंच जाएंगे आप, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा, अगले क्वेश्चन से और ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा आपको। देखिए फिर से ये वाला क्वेश्चन है, इसके लिए अब हम यहीं पे यहीं क्लोज करने वाले हैं। अब इसे आपको क्या करना है, इसके लिए ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि इस वाले क्वेश्चन में ये वैल्यूज दे रखी हैं आपको। अब आपको करना क्या है कि जब भी ऐसा क्वेश्चन टकराएगा, मैंने आपसे कहा था कि वैल्यू किसकी दे रखी है, एक्स की, तो एक्स और एक्स से आगे वाले मानों को छोड़ेंगे और पीछे वाले मान जो है इन सबको हटा देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे। ये कैंसिल आउट कर दिया हमने, बिल्कुल सीधे अमित शर्मा स्पेशल लगा रहा हूं मैं। अब यहां पर जो चिन्ह दिया है, चिन्ह मतलब साइन दिया है, वो किसका है, माइनस का है, तो यहां माइनस है तो हम यहां पर क्या यूज करेंगे, प्लस। और x की वैल्यू है कितनी यहां पर, सत्रह, सेवनटीन, तो सेवनटीन और x और लिख देंगे साथ में। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ रही होंगी चीजें। यहाँ माइनस के अठारह एक्स है, देखिए ध्यान से, ये माइनस के अठारह एक्स है और ये प्लस के सत्रह एक्स है, तो क्या बचेगा, खाली माइनस के एक्स, क्योंकि माइनस के अठारह और प्लस के सत्रह, माइनस का वन बचता है, वन को लिखते नहीं है इसलिए खाली एक्स लिख दिया मैंने। माइनस के अठारह एक्स प्लस के सत्रह एक्स, तो माइनस के एक्स बचा, और साथ में क्या है भैया, सड़सठ, सिक्सटी सेवन। एक्स की वैल्यू देख लीजिए क्या है, एक्स की वैल्यू सत्रह है, तो यहाँ सत्रह रख दें और प्लस सड़सठ बराबर पचास। मैंने जानबूझ के ऑप्शन नहीं दिए क्योंकि मुझे चाहिए कि सॉल्यूशन आप बिना बॉल पेन के निकालें, ऑप्शन की तरफ नजर नहीं, आप खुद ही सीधे रिजल्ट निकालें। आपको समझ में आ रहा होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपको अब इससे थोड़ी सी स्पीड में सॉल्व करना है। आपको x की वैल्यू दे रखी है ग्यारह, और यदि आपको वैल्यू दे रखी है तो इसमें क्या करना है आपको कि ये जो वैल्यू है आपको पूरा क्वेश्चन दे रखा है, इसमें x की वैल्यू दी है तो x से बड़े वाले जितने भी मान होंगे आपको उन्हें कैंसिल आउट करना है। तो आपको छोड़ना क्या है, बस इतना, बाकी सबको हटाना है। तो ये जो वैल्यू है इन वैल्यूज को हमने हटा दिया, हमारे काम की इतनी है। देखो मैंने कितना काम आपका आसान किया है, आप इसे डिटेल में करते काफ़ी टाइम लग जाएगा। जनरल मेथड से भी जैसा कोचिंगों में कराते हैं वैसा भी करो तो भी टाइम लगेगा, लेकिन आपको सीधे रिजल्ट पे लेके जा रहा हूँ। आपको प्लस बारह एक्स माइनस वन दिया है तो यहाँ पर देखिए प्लस है तो यहाँ क्या लगा देंगे हम, माइनस, और x कितना दे रखा है ग्यारह, तो यहाँ पर ग्यारह एक्स जोड़ दें, वो घटा दें माइनस क्योंकि कंसीडर किया हमने। यहाँ प्लस के बारह एक्स से माइनस के ग्यारह एक्स, तो बारह में से ग्यारह घटाएंगे तो क्या बचेगा वन, यानी एक एक्स बचेगा। एक को लिखते नहीं, खाली एक्स लिख सकता हूं मैं। बारह एक्स में से ग्यारह एक्स घटाएंगे क्या बचेगा, खाली एक्स, और माइनस में क्या है वन। एक्स की वैल्यू कितनी थी भाई ग्यारह, तो यहाँ ग्यारह रख दें। ग्यारह में से एक घटाया क्या बचेगा भैया दस, सीधे क्लोज। उम्मीद है मुझे समझ में आ रहा हो आपके। ये वाला क्वेश्चन है आपको देखना है, और इस वाले क्वेश्चन को आपको कमेंट में आंसर लिखना है इसका, बिल्कुल लिखें, जिससे मुझे ये थोड़ी सी मेरे को लगता है कि हाँ आपको समझ में आने लगा है। मैं मैक्सिमम क्वेश्चन क्यों करा रहा होता हूँ, मैं चाहूँ तो दो क्वेश्चन पे वीडियो क्लोज कर दूँ और, और जैसे होते हैं यूट्यूबर उनकी तरह काम कर सकता हूँ, बट मैं चाहता हूँ कि आपको एंड टू एंड नॉलेज हो। मैं अभी पैटर्न चेंज करूंगा, क्वेश्चन चेंज करूंगा तो आपको समझ में आया कि क्वेश्चन चेंज करने के बावजूद भी हम सिंपल सेम कंसेप्ट से उसे सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर जरूर लिखें आप कमेंट बॉक्स में।
और हर आंसर को मैं चेक भी कर रहा होता हूँ। देखिए इस वाले क्वेश्चन में पहले वैल्यू जो होती है जैसे अब यहाँ पे फिर से x बराबर बहत्तर दे दिया, 72 दे दिया, तो आप देखेंगे कि जो क्वेश्चन है पहले जो यहाँ पे मान होता था x का, जैसे 11 था तो यहाँ पे 12 दे देता था वो एक्सप्रेशन में, वो एक ज़्यादा एक कम कुछ भी दे सकता है, वो उसका पैटर्न है, वो एग्जाम एग्जामिनर पर छोड़ दो यार। हमने यहाँ पे देखा कि ये वाला जो क्वेश्चन है इसको सॉल्व करना है, तो हमारा तो सिंपल सा फंडा है कि यहाँ x की वैल्यू सिंगल x है, तो x और x आगे के मानों को हमें कंसीडर करना है, इसको कंसीडर नहीं करना। अब यहाँ देखेंगे यहाँ साइन किसका माइनस का है, तो हमें क्या यूज करना है यहाँ पर प्लस, और कितने x यूज करने हैं यहाँ पे 72x, बहत्तर x लिख देंगे, माइनस के इकहत्तर एक्स प्लस के बहत्तर एक्स, तो बहत्तर एक्स में से इकहत्तर एक्स जाएंगे, सेवेंटी वन एक्स जाएंगे, क्या बचेगा एक्स और प्लस में दस। एक्स की वैल्यू कितनी है 72, तो 72 plus ten is equals to eighty two. ये तो मैं आपको समझाने के लिए मार्कर यूज कर रहा हूँ, नहीं तो आपको पता ही है कि आप सीधे सॉल्व कर सकते हैं इसे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इतनी बड़ी वैल्यू है, यदि आप इसे करने बैठ जाएं तो बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। और जो वैल्यू पुट करने की बात कर रहा था वैसे तो हो ही नहीं सकता ये क्वेश्चन, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे क्वेश्चन को। इसमें फिर से हमें क्या करना है कि x की वैल्यू दे रखी है, तो x से बड़ी वाली पावर जितनी भी है उन्हें आप सीधे कैंसिल आउट करें, सीधे कैंसिल आउट करें। ये हमने हटा दिया, हमें इतने से मतलब है, बस इससे मतलब है। हमने यहाँ पे देखा कि माइनस है तो ये तो कंफर्म है कि क्या आने वाला है यहाँ प्लस, और x कितना 208 यानी 208, तो 208x, ठीक है जी। अब आप देखेंगे माइनस के x 207x और प्लस के 208x है, तो यहाँ पर क्या बचने वाला है खाली x, और माइनस में क्या एक सौ अट्ठानवे यानी 198। x की वैल्यू कितनी है 208, 208 में से एक सौ अट्ठानवे घटाएंगे आप तो क्या बचेगा भैया 10 बचेगा। x की जगह 208 रखो, 208 माइनस एक सौ अट्ठानवे बराबर 10। देखिए जी पैटर्न चेंज, जरूरी नहीं है कि वो हर बार x की ही वैल्यू दे आपको, हर बार x की वैल्यू दे, ये बात बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। वो चाहेगा तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू दे दे, एक्स क्यूब, एक्स की पावर 4, 5, 6, किसी भी कोई भी वैल्यू दे आपको, बिल्कुल नहीं घबराना है। सेम पैटर्न यूज होना है। देखिए यहाँ पे भी सेम ही पैटर्न यूज होगा। किस तरीके से हमें काम करना है आपको देखना है किसकी वैल्यू दे रखी है, एक्स की पावर 3, तो एक्स की पावर 3 से ऊपर की जितनी भी घातें मिलेंगी, जितनी भी पावर मिलेंगी उन सबको हटा दो। एक्स की पावर 3 से ऊपर ये दोनों हैं, इन दोनों को हटा दिया हमने, इन्हें कंसीडर नहीं करना, इसको ही कंसीडर करना है। यहाँ साइन किसका है प्लस का, तो यहाँ क्या लगा देंगे हम माइनस, और कितने एक्स क्यूब जोड़ेंगे, क्योंकि एक्स क्यूब की वैल्यू दी है, पहले एक्स देता था तो एक्स जोड़ते थे उतने एक्स। अब यहाँ पे 24 दे रखी है एक्स क्यूब की वैल्यू, तो यहाँ पे 24 एक्स क्यूब ले लेंगे। तो ये 25 एक्स क्यूब में से 24 एक्स क्यूब घटाएंगे तो खाली क्या बचेगा एक्स क्यूब प्लस में 6, और इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है 24, तो 24 प्लस 6 बराबर में 30। मुझे उम्मीद है कि आज की क्लास में आपको बहुत इंटरेस्ट आया होगा। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद और जय भारत।